नमस्ते, कैसे हो आप लोग? पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था ना, मैंने ये बॉर्डर डाल के दो रंग का डिज़ाइन दिखाया था आपको तो मेरा स्वेटर तैयार हो गया ये देखो। देखो ये बीच का हिस्सा ही है, इस तरीके से आएगा। स्वेटर काफ़ी खुला है, ये एक साल के बच्चे का है। देखो इस तरीके से बीच में से यहाँ से इधर और इधर को दोनों तरफ़ को जा रहा है। तो ऐसे ही फिर मेरा बाजू में भी डाला है मैंने, देखो। इसी तरीके से ये बाजू भी इस तरीके से ही बाजू में भी डला है ये। आगे मैंने खाली ग्रीन कलर से बनाया क्योंकि मुझे गला वाइट से बनाना था। तो गले में उठाए मैंने 108 फंदे हैं मेरे गले में, लेकिन मैंने यहाँ बटन वाला बनाया। यहाँ पे इस तरीके से ये, क्योंकि बच्चे को पहनाने में थोड़ा सा परेशानी होती है। ये 108 फंदे हैं मेरे ये। फिर मैंने टाइट टाइट घटा लिए। तो मैंने दो का एक, दो का एक करके घटाया ऐसे करके। नीचे से तो फंदे ज़्यादा उठाने पड़ते हैं। दो सीधा, दो उल्टा डाला है मैंने। तो मैंने हर फंदे को दो का एक, दो का एक करके बंद कराया ताकि ऊपर मेरी गोलाई आए और नीचे मेरा लूज रहे, कि नीचे टाइट ना हो। और यहाँ पे मैंने एक काज बटन यहाँ से थोड़ी सी फंदे उठा के बनाए दोनों कंधों के, और यहाँ पे एक काज बना लिया, यहाँ पे बटन लगा दिया। तो बाजू में डाले मैंने यहाँ से छत्तीस फंदे, ऊपर मेरे अठावन अठावन फंदे आए हैं मेरे ये। अठावन के बाद मैंने पाँच तीन दो एक करके घटाया, फिर इतने में मेरा मुड्डा पूरा हो गया। तो मेरा ये मुड्डा ये सिल गया, देखो अच्छा लग रहा है। यहाँ पे भी मैंने नीचे फंदे डाले थे, मैंने कहा पहनाने में ज़रा परेशानी होगी, तो यहाँ पे मैंने एक लुप्पी बना के यहाँ पे भी एक बटन लगा लिया कि बच्चे को पहनाने में परेशानी ना हो। इस तरीके से ये आ जाएगा। देखो ग्रीन कलर से फंदे उठाए हैं, ये छः सात फंदे उठाए और उसके बाद यहाँ पे एक काज बना दिया। देखो इस तरीके से बच्चा पहनने में भी सुविधा रहेगी और अच्छा भी लग रहा है। दोनों तरफ देखो, मुड्डे में मैंने तीन दो एक घटाया था यहाँ पे, क्योंकि फंदे कम ही थे। बाकी जो फंदे पीछे थे वो ये बाईस फंदे पीछे आ गए थे मेरे। ये इस तरीके से बीच में से डिजाइन लेके अब इसकी वीडियो तो मैंने, क्योंकि डिज़ाइन तो मैंने आपको पहले बता ही दिया था कि कैसे बनाना है। देखो कोई मोड़ नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी मोड़ जैसा लगता है। खींचो स्वेटर काफ़ी बड़ा है। दो उल्टे बनाए, चार सीधे। चार सिलाई के बाद यहाँ से फिर एक उल्टा, एक सीधे के ऊपर उल्टा हो गया। एक उल्टा तो हमारे पास था ही, दो उल्टों में से एक उल्टे को तो मैंने यहाँ से सीधा बना लिया। एक उल्टा बचा इधर के सीधे में एक उल्टा और जोड़ लिया, इसलिए ये तिरछा तिरछा सा हो गया। इस तरीके से डिजाइन भी दिख रहा है। आप स्वेटर की लंबाई बता देती हूँ। टोटल चौदह इंच आ रही है मेरी लंबाई, चौदह इंच बनाया। मुड्डे से नीचे मैंने दस इंच बनाए, दस नहीं नौ, नौ साढ़े नौ इंच बनाए, क्योंकि एक साल के बच्चे का फिर ज़्यादा लटकता है तो थोड़ा खुलेगा भी ये, क्योंकि ऊन भी ऐसी है थोड़ी सी। नौ इंच मैंने मुड्डे से नीचे बनाया। चार इंच मेरा सिलाई करके देखो मुड्डा आया, चार इंच। जब मैंने मुड्डा घटाया, तीन दो एक घटाया, उसी उस टाइम पे उसी समय फिर मैंने गला घटा दिया। तो गले में जो मैंने इधर रखे हैं, तेरह फंदे मेरे इधर हैं, तेरह फंदे इधर हैं, तो इसमें मैंने दो दो फंदे और रखे थे, पंद्रह इधर रखे थे, पंद्रह इधर, बाकी बीच के घटा दिए थे। फिर एक एक करके दो बारी, एक एक करके दो बारी और घटाया, दो फंदे इधर और घटाए, एक बारी, एक बारी में एक, इधर भी दो फंदे घटाए, तो ऐसे ही गोलाई आ गई। बाकी फंदे मैंने बताई दिया, एक सौ आठ फंदे हैं मेरे ये। और घटाते समय मैंने दो का एक कर दिया था, इसलिए ये गोल बैठ गया गला। और नीचे लूज होना चाहिए पहनाने में, थोड़ा ऊपर, क्योंकि ऊपर बटन लगाया तो इसलिए टाइट भी घटाया तो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ लूज होना चाहिए कि बच्चे को गले में फंसे ना, तो काफ़ी चौड़ा है ऐसे, स्ट्रेचेबल है इसलिए थोड़ा सा लग रहा होगा। बाजू की लंबाई भी मैंने दस इंच, दस इंच पे मैंने पहले मुड्डे से नीचे बनाया, फिर उसके बाद तो थोड़ा सा ही बनाए, तो टोटल मेरा हो गया। सिलाई करने के बाद ग्यारह इंच पूरा है, बारहवें इंच पे बस जरा सा है, देखो। बारह इंच लगा लो, क्योंकि पहले बारह बनाओगे तो थोड़ा यहाँ सिलाई में भी जाता है तो थोड़ा सा इधर भी आ जाता है ऊपर। तो टोटल बारह इंच है बाजू, और यहाँ से यहाँ तक मुड्डे से बॉर्डर तक मेरे दस इंच है। अब एक टोपी भी बनाई, जुराब के लायक तो ऊन था नहीं, खाली ये एक सौ सत्तानवे ग्राम मतलब दो सौ ग्राम लगा लो, दो सौ ग्राम ऊन थी, जिसमें से ये बची है बस, जरा सी वाइट और एक छोटा सा धागा ग्रीन, बस इतना ही बचा है ये, जबकि ज़्यादा कट फट में नहीं गया, किसी में नहीं गया। अभी टोपी बनाई मैंने, टोपी में डाले हैं मैंने पहले बहत्तर फंदे डाले हैं पहले इधर से, ये एक दो चार लाइन ये बॉर्डर बनाया, फिर उसके बाद यही डिजाइन डाला। तो ये बीच का सेंटर है इसका, देखो तो इधर इधर। इसके बाद मैंने यहाँ से तीन हिस्से कर लिए थे, एक हिस्सा इधर, एक हिस्सा इधर, बीच का हिस्सा। इसमें से फिर मैं फंदे ले इधर इधर करके घटा के, पहले वीडियो में भी मैंने बता रखा है दूसरी टोपी में, तो ये घटाते हुए गई यहाँ तक। उसके बाद मैंने फंदे उठाए, यहाँ पे भी मैंने एक बटन लगा रखा है। अब यहाँ मैंने दस फंदे तो मैंने यहाँ बढ़ाए हैं, दस ही मैंने इधर बढ़ाए हैं कि गले के नीचे थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। अब ये फंदे उठे हैं मेरे, टोटल फंदे मेरे ये नब्बे फंदे हैं, दस इधर थे, दस इधर, बीस फंदे मेरे यही हो गए, सत्तर फंदे उठाए मैंने यहाँ से यहाँ तक। फिर ग्रीन धागा कम पड़ रहा था तो एक लाइन से फिर बंद कर दिया वाइट धागे से। देखो अब सर गले के नीचे भी टाइट नहीं होगा। अभी काज बना रखे हैं दो, कभी भी आगे पीछे कर सकते हो काज को, कि इधर लूज चाहिए तो आगे कर लो, टाइट चाहिए तो इधर कर लो। वैसे एक बटन और लगता है इसमें, तो दो बटन हो जाते फिर। देखो इस तरीके की टोपी भी बन गई। अब सॉक्स के लायक तो ऊन बची नहीं थी, इसलिए सॉक्स बनाई नहीं, तो 200 ग्राम में ये बनाया बस। अब मैंने ये ये दिखाया था आपको तब, इसमें मैंने थोड़ा क्रोशिया लगा लिया नीचे, तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब ये हाफ स्वेटर है ये, तो नीचे से ये फ्रिल सी हो गई है बच्चे की। तो इसमें भी मैंने क्रोशिया की झलर बना ली दो तीन लाइन की, दो लाइन मैंने ऐसी बनाई, तीसरी लाइन में मैंने छोटे कंगूरे से बना दिए। पहनने में तो देखो वैसे तो बहुत लूज है, Thank you. आज मैं बनाना नहीं सिखा रही हूँ, आज मैंने बना हुआ है दिखाया आपको, क्योंकि मैंने शुरू में दिखा दिया था आपको बॉर्डर बनाने के बाद डिज़ाइन कैसे डालना है। थोड़ा लाइक शेयर ज़रूर करना, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you.